Hey guys, welcome back to my channel Maa Beti kitchen star. आज मैं आप सबके लिए ब्लैक फॉरेस्ट केक की रेसिपी लेकर आई हूँ और इस केक को बनाने के लिए हमें केवल चार ingredien की ज़रूरत होगी। और सबसे ख़ास बात, हम जो इस केक को सजाएंगे उसके लिए हम पाइपिंग बैग और नोज़ल घर पर ही तैयार करेंगे। तो घर पर ही हम नोज़ल तैयार करके ही इस केक को सजाएंगे। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। साथ में आप केक को भी देख सकते हैं कि ये बिल्कुल मार्केट के जैसा दिख रहा है, एकदम सॉफ्ट बना है और देखने में भी खूबसूरत है। तो रेसिपी बनाने के लिए हमें यहाँ पर एक मोल्ड ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर आप कोई कटोरा स्टील का वो भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एल्युमिनियम का मोल्ड लिया है। इसमें हम अच्छी तरीके से ऑयल लगा देंगे और नीचे हम बटर पेपर का या फिर कोई सादा टुकड़ा ऐसे रख देंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर कुछ बिस्किट्स ली हैं। ये काफ़ी डिफरेंट फ्लेवर की बिस्किट है, जैसे कि ये मैरी लाइट बिस्किट हमने लिया है, हैप्पी हैप्पी बिस्किट लिया है और यहाँ पर ओरियो बिस्किट लिया है। तो इन सारे बिस्किट को हम इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। यहाँ पर मैंने 200 ग्राम के करीब बिस्किट ये यूज़ किए हैं और ज़्यादा अमाउंट जो है बिस्किट का वो चॉकलेट फ्लेवर का है, तो हमारा जो केक है वो चॉकलेट फ्लेवर का बन करके तैयार होगा। और बिस्किट को हम अच्छी तरीके से पीस लेंगे। पीसते समय हमें कुछ भी इसे डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हमें इसका अच्छा से पीस लेना है और पाउडर बना करके तैयार करना है। तो ये हमने सारी बिस्किट पीस करके तैयार कर ली है। अब हम इसमें धीरे-धीरे करते हुए पानी मिलाएंगे। तो यहाँ पर हम थर्ड फोर्थ कप जो है पानी मिलाएंगे। तो पानी को आप धीरे ही करके ही मिलाएं, ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है। अगर आप इसमें पानी नहीं मिलाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप दूध भी इसमें डाल सकते हो। और अब हमें इसे अच्छे से मिलाना होगा। तो हमें इसका बहुत ही ज़्यादा लिक्विड कंसिस्टेंसी का बैटर बना करके नहीं तैयार करना है। इसके लिए हमें चाहिए होगा एक रिबन कंसिस्टेंसी का बैटर। तो इस तरीके से हमारा ये जो बैटर है वो बन करके तैयार हो गया है। और अभी हमने इसमें जो है कुछ भी नहीं मिलाया, सिर्फ पानी से बिस्किट को घोल लिया है। तो इस तरीके से जब बैटर बन करके तैयार हो जाए तो अगर आप चाहें तो इसमें पिसी हुई चीनी मिला सकते हैं। तो यहाँ पर टू टेबल स्पून हमने पिसी हुई चीनी मिला ली है। चाहे तो आप इसे स्किप कर सकते हैं अगर आपको केक बहुत ज़्यादा मीठा पसंद नहीं है। तो ये देखिए हमने इसमें चीनी को भी अच्छी तरीके से घोल दिया है। और अब बारी आती है इसमें बेकिंग पाउडर डालने की। तो यहाँ पर हम वन टी एस पी बेकिंग पाउडर डाल रहे हैं और इसी के ऊपर हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर आप यहाँ पर बेकिंग पाउडर नहीं डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इनो से भी हमारा जो केक है वो फूल जाता है और काफ़ी अच्छा बनता है। तो अगर आप इनो यूज़ करेंगे तो उसका अमाउंट भी लगभग इतना ही होगा। अब इसे हम ग्रीस के हुए मोल्ड में डाल देते हैं।
और इस समय आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा लिक्विड कंसिस्टेंसी का नहीं है। अगर आप बहुत ज़्यादा लिक्विड कंसिस्टेंसी का बिस्किट का केक बना देते हैं तो उसके क्रम्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा निकलने लगते हैं, इसीलिए थोड़ा सा थिक ही बैटर बनाएं। अब हमने यहाँ पर देखिए एक कढ़ाई ले ली है जिसको पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तो लगभग पाँच सात मिनट पहले हमने कढ़ाई गर्म होने के लिए रखी थी। अब इस तरीके से अंदर मोल्ड को रख के हमने 20 से 25 मिनट के लिए इसे पका लिया है और हमारा जो केक है वो पूरी तरह से पक गया है। तो ये जो स्टिक या नाइफ़ वो है वो एकदम क्लीन निकल रही है। अब हम इसे उतार लेंगे। तो चलिए हम क्रीम बना करके तैयार करते हैं। तो यहाँ पर हमने व्हिपिंग क्रीम ली है, ये एकदम ठंडी ठंडी व्हिपिंग क्रीम ली है। तो क्रीम को हमें बहुत ही ठंडा यूज़ करना है। अब यहाँ पर वनीला एसेंस डाल देंगे। वनीला एसेंस नहीं है तो आप यहाँ पर क्या कीजिए कि दो चम्मच बिस्किट का पाउडर ही डाल दीजिए, उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और काफ़ी अच्छी लगेगी क्रीम। अब इसमें हम एक चम्मच जो है पिसी हुई चीनी मिला देंगे। वैसे तो क्रीम मीठी होती है लेकिन थोड़ा सा मीठा हम इसे और बनाएंगे और इसे हम विप कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको चार से पाँच मिनट लग जाएंगे विप करने के लिए और बीट करना है हमें इसे जब तक कि अच्छे से स्टिफ पीक नहीं बनने लगता इसका। तो अगर आपकी क्रीम एकदम ठंडी होगी तो आराम से विप हो जाएगी और अच्छे से स्टिफ पीक इसका बन जाएगा। तो हाई स्पीड पे आपको विप करना होगा, तभी हमारी जो क्रीम है इस तरह से विप होकर तैयार होगी। तो ये बिल्कुल रेडी हो गई है। तो चलिए अब मैं आपको घर पे कागज़ से जो है नोज़ल बनाना और पाइपिंग बैग बनाना बता देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने पेपर कप लिया है क्योंकि ये थोड़ा सा मोटा होता है। अगर आपके पास पेपर कप नहीं है तो आप कोई भी कार्डबोर्ड का कागज़ यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई ऐसा कागज़ जो थोड़ा सा मोटा हो आप यूज़ कर सकते हो। अब इसके बाद हम इसे देखिए इस तरह से जैसे कोन होती है मेहंदी की वैसे ही बनाना है। पिछली बार भी मैंने आपको ये इस तरह की रेसिपी बताई थी तो बहुत ज़्यादा लोगों को समझ में नहीं आया था कि किस तरह की कटिंग करनी है। तो देखिए कुछ इस तरीके की कटिंग आपको करनी है और इस तरह की कटिंग आप करेंगे तो फिर जो रोज़ पैटर्न वाला हमारा डिज़ाइन होता है वो आराम से बन करके तैयार हो जाएगा। तो पहले इस तरह से कोन बनाना है और इस कोन को चिपकाने के लिए आप यहाँ पर टेप का इस्तेमाल कीजिए, इससे अच्छे से चिपक जाता है। और इसे अच्छे से लपेट दीजिए ताकि ये बिल्कुल भी खुले नहीं जब हम इसकी कटिंग करें और या फिर जब हम इसमें क्रीम डाल करके डिज़ाइन बनाएं। तो ये बहुत ही अच्छा है तरीका है, आप घर पे इससे बना सकते हो और मुझे भी ये काफ़ी पसंद आया है क्योंकि इससे हम लोग जो बहुत ज़्यादा मनी खर्च करते हैं नोज़ल ख़रीदने के लिए और मार्केट में केवल एक नोज़ल मिलता भी नहीं है, हमें पूरा सेट ख़रीदना होता है जो कि काफ़ी कॉस्टली होता है। और डिज़ाइन तो आप जानते हैं कि कुछ ही डिज़ाइन होती हैं जो हम यूज़ करते हैं और जो कुछ ही डिज़ाइन होती हैं जो केक पर पे निखर के आती हैं। तो ऐसे में आप इस डिज़ाइन को ट्राई कर सकते हो। और अगर इसी तरीके की और नोज़ल की डिज़ाइन आप देखना चाहते हो तो उसका मैंने एक अलग वीडियो बना करके डाला है चैनल पे, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो घर पे ही आप दो तीन तरीके की नोज़ल जो है वो बना सकते हो और उससे केक को डेकोरेट कर सकते हो। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमने आगे से नोज़ल को ऐसे कट कर लिया है, कुछ जिग जैग के रूप में हमें इसे कट करना है, जैसे कि अभी मैंने आपको पेपर पेन से बताया भी।
तो ये नोज़ल बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम जो है इसी से डिज़ाइन डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक कागज़ ले लिया है, जो नॉर्मल स्पाइरल का कागज़ आता है मैंने वही यूज़ किया है। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं है पर बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है। तो वैसे तो इसे हम बटर पेपर से बनाते हैं और बटर पेपर से काफ़ी देर तक टिकता है, लेकिन क्योंकि सब लोगों के पास बटर पेपर होता नहीं है तो मैंने सोचा आज मैं आपको सिंपल कागज़ से ही बता दूं ताकि आप लोग भी घर पे केक को डेकोरेट कर पाओ। तो इस तरीके से हमने जो है क्या किया है कि इसको अच्छे से चिपका लिया है। टेप का ही इस्तेमाल करेंगे क्योंकि टेप से बहुत अच्छा चिपकता है और बिल्कुल भी खुलता नहीं है। तो इस तरीके से अच्छे से आप टेप लगा लें ताकि जब हम इसमें क्रीम डालें और फिर जब प्रेशर पड़े तो हमारा ये जो है बीच से खुले नहीं, क्योंकि अगर ये खुल जाएगा तो क्रीम निकलने लगेगी। अब ऊपर से जो है इसे बराबर कर दें तो देखिए हमारा प्यारा सा नो जो पाइपिंग बैग है वो बन करके तैयार हो गया है। इसी तरीके से हमने नोज़ल भी तैयार किया है। तो इसे अब हम इसके अंदर डालेंगे। तो आगे से आप इसे ऐसे कट कर लें और फिर पीछे से इसके अंदर डाल दें, और अगर छोटा हो तो थोड़ा सा और कट कर दें और इसे थोड़ा सा बाहर निकाल दें। तो ये देखिए हमारा जो पाइपिंग बैग और नोज़ल है वो होममेड कागज़ से बन करके तैयार है। अगर ये आइडिया आपको पसंद आया ना तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। अब हम जो है केक को डेकोरेट करते हैं। तो केक जो है ठंडा हो गया है। मैंने इसे फ्रिज में ठंडा नहीं किया है, रूम टेम्परेचर पे ही ठंडा किया है और मैंने इसे फ्रिज में भी नहीं रखा है, ये रूम टेम्परेचर पे ही ऐसे रखा हुआ था। और अब हम इसे कट कर लेंगे। तो यहाँ पर हम टू इक्वल साइज़ में इसे कट कर रहे हैं। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि काफ़ी अच्छा हमारा जो केक है वो पक कर के तैयार हुआ होगा। और ये देखिए हमारा जो केक है कितना ज़्यादा सॉफ्ट और कितना अच्छे से पक करके तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, जब भी आप बिस्किट का केक बनाएं तो कोशिश कीजिए कि आप यहाँ पर बेकिंग पाउडर ही यूज़ करें, इनो को कम से कम यूज़ कीजिए बिस्किट का केक बनाने में। उसका रीज़न ये है कि जो इनो से हम केक बनाते हैं तो उसके क्रम्स बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। तो जब कभी भी आपको आइसिंग करनी हो केक की तो आप इनो मत डालिए, क्योंकि फिर वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। आप अच्छा है कि इसमें बेकिंग पाउडर ही डालें। और अगर आपको ऐसे सूखा खाने के लिए केक बनाना है, जैसे कि स्पंज हम खाते हैं, तो फिर उसके लिए आप इनो डाल सकते हो। तो ये मेरा कुछ खुद का एक्सपीरियंस था जो मैंने फ़ील किया। कई बार मैंने बिस्किट के केक बनाए हैं और मुझे लगा कि जो है इनो से अच्छा हमारा बेकिंग पाउडर होता है जब हमें केक को सजाना होता है। तो देखिए इस तरीके से हमने एक कोटिंग कर ली है यहाँ पर क्रीम की। तो इस तरीके से हमने ब्रेड के ऊपर ना पहले थोड़ा सा क्या किया था, शुगर सिरप लगाया था, जिसमें मैंने थोड़ा सा चेरी भी डाल दिया था। चेरी नहीं है आपके पास तो आप आराम से स्किप कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि चेरी नहीं है तो हम केक को नहीं बनाएंगे, केक खाने में उतना ही टेस्टी बनेगा। तो ये चेरी वाला जो पानी है, शुगर वाला पानी है, इसे हम थोड़ा सा ऊपर डाल देते हैं और क्योंकि इसके ऊपर हम दूसरा स्पंज रख रहे हैं। अब इससे हमें अच्छी तरीके से कवर कर देना है क्रीम से। अगर आपको लगता है कि क्रीम जो है मेल्ट हो रही है तो आप फ्रिज में रख दीजिए और फ्रिज में रखने के बाद आप तुरंत बीट करके इसे बना सकते हो। बाकी जब भी आप इसे इस केक बना रहे हो तो कोशिश कीजिए कि जो रूम आपका ठंडा रहता हो वहाँ पे आप केक को बनाइए, तो जो है क्रीम को हैंडल करना काफ़ी ईजी हो जाता है और आप अच्छे से केक को डेकोरेट कर सकते हैं जैसे आपको पसंद है।
तो इस तरीके से हमारा जो केक है वो बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। ये वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक आप कर दीजिए और अगर आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करेंगे तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो शेयर भी कीजिए आप अपने दोस्तों के साथ इसे। और घर पे ही ऐसे ही यम्मी yummy cake बना करके भी आप अपने घर में फैमिली को खुश कर सकते हैं या फिर किसी की बर्थडे पार्टी हो तो भी आप इस तरह से केक बना सकते हैं। क्योंकि इस समय कोरोना का टाइम चल रहा है और हम सभी को बहुत डर लगता है बाहर से कोई भी चीज़ ला करके खाने में। तो आप घर पे ही बहुत ही अच्छा सा केक बना सकते हो। अब तो आपको सजाने की भी कोई दिक्कत नहीं है, मैंने आपको इतना अच्छा तरीका बताया है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और I am sure आपके घर में फैमिली में सबको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए अब इससे हम आपको सजा के दिखाते हैं कि किस तरीके से आपको यूज़ करना है। तो इसके अंदर सबसे पहले हमें इसमें क्रीम डालनी होगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर क्रीम ली, इसके अंदर मैंने डाल दी। तो जितनी क्रीम आपको लगनी है आप उतनी क्रीम इसके अंदर डाल दीजिए। इसके बाद जो ऊपर वाला पोर्शन है इसे ऐसे फोल्ड कर दीजिए। और अब मैं आपको ऐसे सिंपल कागज़ पे एक बार इसके पैटर्न बना करके दिखाती हूँ कि किस तरीके से हमें इसे चलाना होगा। एक बार आप ऐसे चला लेंगे ना तो आपका हाथ सेट हो जाएगा, फिर जब आप केक पे बनाएंगे तो एकदम परफेक्ट डिज़ाइन बन करके तैयार होगी। तो ये देखिए हमारा जो कागज़ वाला पाइपिंग बैग है और नोज़ल है वो कितना अच्छा काम कर रहा है। ऐसे में बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि आप मार्केट से इतना कॉस्टली नोज़ल ख़रीदें और उसे यूज़ करें। तो ये देखिए हमारा ब्लैक फॉरेस्ट केक है वो बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हमने क्या किया है कि इसी से थोड़ा सा नीचे बॉर्डर दे देंगे। अगर आप इसका थोड़ा छोटा साइज़ बनाएंगे तो छोटा-छोटा नीचे देंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा डिज़ाइन स्टार में। तो ये केक जो है वो पूरी तरीके से बन गया है। अब मैंने यहाँ पर रेड चेरी ली है जिसको हम इस तरीके से लगा देंगे। इससे केक बहुत ही निखर करके आता है। और जब बात हो ब्लैक फॉरेस्ट की तो उसमें चेरी और चॉकलेट तो होना ही चाहिए। बगैर चेरी और चॉकलेट के हमारा ब्लैक फॉरेस्ट केक जो है वो रेडी नहीं लगता है।
कितना प्यारा लग रहा है गाइस।
तो चेरी तो हमने इसमें लगा दी है। अब हमें एक ज़रूरत है इसमें थोड़ी चॉकलेट डालने की। तो यहाँ पर मैंने ग्रेट की हुई डार्क चॉकलेट डाली है। अगर आपके पास डार्क चॉकलेट नहीं है तो यहाँ पर आप डेयरी मिल्क चॉकलेट को ग्रेट करके, यानी कि जिससे हम कद्दूकस करते हैं गाजर वगैरह, उसी से आप इसको इस तरह से बना करके इसमें डाल सकते हो। तो कैसा लगा ये केक मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताएं और रेसिपी अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 आप लाइक ज़रूर कीजिएगा। काफ़ी अच्छा लगता है जब लाइक और आपके कमेंट पढ़ती हूँ। साथ में अपने दोस्तों के साथ आप शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं हम इसी तरीके की और नई नई यूनिक रेसिपीज़ के साथ। बहुत सारी रिक्वेस्टेड रेसिपीज़ हैं जिनको मैं ज़रूर पूरा करूँगी, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो मिलते हैं, बाय बाय।